नमस्कार, मैं सुमंत। हम लोग पढ़ रहे हैं Fiscal Policy. ये है लेक्चर नंबर 2। लेक्चर 1 का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसको देख सकते हैं। हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था Fiscal Policy के बारे में, क्या होता है ये, इसका प्राइमरी गोल क्या है। इसके साथ हमने देखा था कि Fiscal Policy किस तरह से एक्सपेंशनरी और किस तरह से ये कॉन्ट्रैक्शनरी हो सकती है, मतलब कि किस तरीके से ये हमारे इकोनॉमिक पॉलिसी को अचीव करने के लिए इसको ट्विस्ट किया जा सकता है, इसको चेंज किया जा सकता है, ठीक है ना। आज हम लोग पढ़ेंगे Fiscal Policy के दो दूसरे टाइप्स। एक है प्रो साइक्लिकल पॉलिसी, दूसरा है काउंटर साइक्लिकल पॉलिसी। दोनों को हम पहले देखते हैं डिटेल में, उसके बाद हम लोग बजट के बारे में बातें करेंगे, उसको शुरू करेंगे। ओके, मैंने एक सवाल भी दिया था आपको, जहां पर मैंने पूछा था आपसे क्राउडिंग आउट इफेक्ट के बारे में। आपको इसका आंसर करना है कमेंट सेक्शन में, इसको हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। जिस तरीके से हम लोग Fiscal Policy को डिवाइड करते हैं कॉन्ट्रैक्शनरी एंड एक्सपेंशनरी के फॉर्म में, Fiscal Policy को हमने डिवाइड किया एक्सपेंशनरी Fiscal Policy, मतलब सरकार जहां पर ज़्यादा खर्चा करती है, इकोनॉमी में डिमांड क्रिएट करती है, और कॉन्ट्रैक्शनरी, कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है ना, मतलब कि संकुचन होता है, कोई चीज़ सिकुड़ती है, ठीक है ना। जहां पर Fiscal Policy में गवर्नमेंट डिमांड को कम करने की कोशिश करती है, वो टैक्स को बढ़ा देती है, गवर्नमेंट स्पेंडिंग कम कर देती है, खर्चे कम कर देती है, है ना। इसी तरीके से Fiscal Policy होता है साइक्लिकल एंड काउंटर साइक्लिकल। क्या होता है? Cyclical and counter cyclical, ठीक है। अब बात समझो, आपको पता है कि हमारी इकोनॉमी में बूम और बर्स्ट आता है। इसका मतलब यह है कि हमारी इकोनॉमी में इकोनॉमिक ग्रोथ कभी-कभी बहुत तेज़ी से ग्रो करती है और कभी-कभी मंदी आ जाती है, फिर से ग्रो करता है, फिर से मंदी आती है, फिर से ग्रो करता है, फिर से मंदी आती है। तो ये जो ग्रो करने वाला जो फेज है, इसको हम कहते हैं बूम, और सिकुड़ने वाला जहां पर डिमांड कम हो जाता है, जहां पर डिमांड कम होने लगता है, इसको हम कहते हैं बर्स्ट, ठीक है। बूम में क्या होता है? डिमांड बढ़ती है। क्यों? क्योंकि लोगों के हाथ में पैसा ज़्यादा है, उनके पास इनकम आ रही है, जॉब बढ़ रहा है, है ना।
तो यहाँ पर जॉब बढ़ेगा, लोगों के हाथ में इनकम बढ़ेगी। जब उनके हाथ में इनकम बढ़ेगी तो वो गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड ज़्यादा करेंगे, हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगी, इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगी और हमारा इकोनॉमी बूम करेगा। ठीक है। कभी कभी क्या होता है, इन्फ्लेशन के कारण या फिर किसी दूसरे जॉब लॉस के कारण, अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाने के कारण लोगों की जॉब चली जाती है, उनका इनकम घट जाता है, इकोनॉमी में फिर डिमांड घटने लगता है। उस फेज को हम कहते हैं बर्स्ट। ठीक है। अब ध्यान सुनना इस चीज़ को, जब सरकार फ्लो के साथ चलती है, जब सरकार की पॉलिसी इकोनॉमी की स्थिति को सपोर्ट करने के लिए बनाई जाती है, उसको हम कहते हैं साइक्लिकल पॉलिसी। फॉर एग्जाम्पल, अगर इकोनॉमी बूम कर रहा है तो सरकार इस बूम को और बढ़ाने के लिए पॉलिसी अपनाएगी। क्या बोलते हैं इसको? Cyclical policy. दूसरा होता है काउंटर साइक्लिकल। इसका मतलब क्या है? जब कोई फेज चल रहा है उसके उल्टी दिशा वाला पॉलिसी सरकार अपनाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमारा इकोनॉमी बूम कर रहा है तो सरकार ऐसा पॉलिसी बनाएगा कि हमारी इकोनॉमी ओवरहीट ना हो, हमारी इकोनॉमी ओवरहीट ना हो, इतना ना बूम कर जाए कि हमारा इकोनॉमी एक बबल की तरह दिखे। ठीक है, मतलब कि किसी भी सामान का दाम है 100 रुपया, उसका दाम बढ़ते बढ़ते हो गया 500, ऐसा ना हो। क्लियर है? वैसे ही अगर हमारी इकोनॉमी बर्स्ट हो रही है, हमारे इकोनॉमी में जब जॉब लॉस हो रहा है, तो सरकार ऐसी पॉलिसी बनाए कि हमारा इकोनॉमी थम जाए, मतलब ये गिरने से रुक जाए, हमारे यहाँ जॉब क्रिएट होने लगे। समझे? साइक्लिकल में क्या होता है, सरकार फ्लो के साथ चलेगी, सरकार फ्लो के साथ चलेगी। और काउंटर साइक्लिकल में क्या होगा, सरकार फ्लो के अगेंस्ट चलेगी, करंट इकोनॉमी सिचुएशन को काउंटर करने के लिए क्या करेगी, करंट इकोनॉमिक सिचुएशन को काउंटर करने के लिए, काउंटर करने के लिए पॉलिसी बनाएगी। ठीक है ना, इसको हम कहते हैं काउंटर साइक्लिकल पॉलिसी। तो साइक्लिकल पॉलिसी में क्या होता है, मतलब प्रो साइक्लिकल पॉलिसी में क्या होता है, जो हमारा वर्तमान इकोनॉमिक कंडीशन है उसी को और मजबूत करेगा, उसी को और आगे बढ़ाएगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, जब हमारी इकोनॉमी में ग्रोथ हो रहा है, एक्सपेंशन हो रहा है, तो सरकार एक्सपेंशनरी पॉलिसी अपनाएगी, गवर्नमेंट स्पेंडिंग बढ़ जाएगा।
सरकार टैक्स कट कर देगी। वहीं पे अगर हमारा इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, अगर हमारा इकोनॉमी सिकुड़ रहा है, तो सरकार कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी अपनाएगी, जहां पर वो टैक्स को बढ़ा देगी, अपना स्पेंडिंग खर्च कर देगी, मतलब कम कर देगी। जनरली गवर्नमेंट इस तरह की पॉलिसी को नहीं अपनाती। एक्सट्रीम कंडीशन में कुछ बहुत स्पेशल मेजर लेना हो तो ऐसी पॉलिसी अपनाती है। क्लियर है? तो सर सरकार जनरली कैसी पॉलिसी अपनाती है? जनरली सरकार काउंटर साइक्लिकल पॉलिसी अपनाती है। इसका मतलब यह है कि जो स्थिति चल रही है उसको काउंटर करने के लिए गवर्नमेंट इंटरवीन करती है, बिजनेस साइकिल के अगेंस्ट काम करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमारा इकोनॉमी एक्सपैंड कर रहा है, अगर बूम कर रहा है, तो गवर्नमेंट क्या करेगी? गवर्नमेंट ये चाहेगी कि हमारा इकोनॉमी ओवरहीट ना हो, सामान का दाम इतना ना बढ़ जाए, उसका वैल्यूएशन इतना ना बढ़ जाए कि वो बबल की तरह दिखने लगे, क्योंकि बबल फिर फटता है बाद में। समझ गए? जैसे कि अगर इकोनॉमी में मंदी है, अगर रिसेशन है, तो सरकार अपने खर्चे को बढ़ा देगी। जैसे कि महात्मा गांधी नरेगा पर जो एलोकेशन है वो बढ़ा देगा, तो ग्रामीण इलाकों में नरेगा पर जो पैसे खर्च होते हैं वो बढ़ जाएंगे, आम लोगों को रोजगार मिलेगा, ग्रामीण आय बढ़ेगी, सरकार टैक्स कट कर देगी। टैक्स कट करने से क्या होगा, जो इंडिविजुअल्स हैं उनके पास डिस्पोजेबल इनकम बढ़ जाएगा, मतलब खर्चा करने योग्य जो आमदनी उनको बच रही थी वो बढ़ जाएगी। बिजनेस का अगर हम टैक्स कट करेंगे तो बिजनेस का जो इनकम है वो बढ़ जाएगा, वो बिजनेस एक्सपैंड करना शुरू करेगा, नए नए जॉब्स क्रिएट होंगे। क्लियर बात है? ये होता है कब? जब आर्थिक मंदी आती है। मगर जब इकोनॉमी बूम कर रहा है, बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है, तो क्या करेगा सरकार? उस समय टैक्स बढ़ा देगी ताकि लोगों के हाथ में पैसा कम बचे। दूसरा, सरकार अपना स्पेंडिंग कट कर देगी। क्यों? क्योंकि प्राइवेट सेक्टर स्पेंड कर रहा है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर जो है वो खर्चा कर रहा है, इसलिए सरकार अपना खर्चा कम कर देगी, सेविंग करेगी, ताकि बाद में जब मंदी आए तब खर्चा किया जा सके। समझे? तो ये होता है pro cyclical and counter cyclical fiscal policy. इसको मैंने कंपैरिजन करने के लिए सेम कंटेंट है, मैंने बस टेबल में डाल दिया है ताकि आपको पढ़ने में आसानी रहे।
चलो अब आता है बजट। हमारे संविधान में कहीं पर भी बजट शब्द का चर्चा नहीं किया गया है, बजट शब्द को इस्तेमाल नहीं किया गया है। ओके, तो सर ये बजट आता कहां से है? ध्यान सुनना ये चीज। सरकार चलाने के लिए पैसे की जरूरत होती है। क्या होता है? सरकार चलाने के लिए पैसे की जरूरत होती है। और ये क्या होता है? ये खर्चे होते हैं, ये एक्सपेंडिचर होता है। ठीक है, खर्चा करने के लिए पैसा कहां से आएगा? ये आएगा रिसिप्ट से, आमदनी से, यही से आएगा ना। किससे आएगा? आमदनी से आएगा। ये क्या है? ये खर्च है। ठीक है, तो संविधान हमारा ये कहता है आर्टिकल 112 के अंतर्गत, आर्टिकल 112 के अंतर्गत संविधान ये कहता है कि पार्लियामेंट के सदनों में, पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा एक एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जहां पर रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर दोनों का ब्यौरा रहेगा। क्या होगा? रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर दोनों का ब्यौरा रहेगा। और ये आमदनी और खर्च 1 अप्रैल से लेकर के अगले साल 31 मार्च तक के होंगे। फॉर एग्जाम्पल 1 अप्रैल 2024 से लेके 31 मार्च 2025 तक के जो आपके खर्चे हैं वो आपको यहां पर लिखे रहेंगे, आमदनी और खर्च दोनों। इसको हम कहते हैं क्या? फिस्कल ईयर। इसको हम कहते हैं फिस्कल ईयर, जो हमारा 1 अप्रैल को शुरू होता है, 31 मार्च को खत्म होता है। ओके, अब UPSC सवाल पूछता रहता है कि ये बजट बनाता कौन है। वित्त मंत्रालय में, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में एक डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स। इस डिपार्टमेंट का काम है बजट को प्रिपेयर करना, जो पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। ओके, अब हम करते क्या हैं, आर्टिकल 112 को हूबहू वर्ड बाय वर्ड स्टडी करते हैं, क्योंकि इससे कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आर्टिकल 112 में मेनली 3 क्लाउज हैं, ठीक है, क्लाउज नंबर 1, क्लाउज नंबर 2 और क्लाउज नंबर 3। क्लाउज नंबर 1 ये कहता है कि हर फाइनेंशियल ईयर के लिए संसद के दोनों सदनों में, ध्यान सुनना, संसद के दोनों सदनों में, केवल लोकसभा में ही नहीं राज्यसभा में भी प्रेसिडेंट पेश करवाएगा। क्या करेगा? प्रेसिडेंट पेश करवाएगा एक स्टेटमेंट जिसमें रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर लिखा होगा।
ठीक है। और ये जो एक्सपेंडिचर होगा वो रेवेन्यू और कैपिटल एक्सपेंडिचर दोनों में डिवाइड होगा। मतलब कि जो खर्चा हो रहा है ना, तो कौन सा पैसा आपने निवेश करने के लिए खर्च किया है, कौन सा पैसा आपने करंट नीड्स को फुलफिल करने के लिए खर्च किया है, ठीक है। मतलब कि आपको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर इस तरह से डिवाइड करके बनाना पड़ेगा। ये हमारे संविधान में लिखा गया है, इसी कारण से बजट इस तरह से पेश किया जाता है, समझे। एक बात और, ये जो एस्टिमेट ऑफ एक्सपेंडिचर है, देखो खर्चे का हम एस्टिमेट ही निकाल सकते हैं ना। अगर हम इस फाइनेंशियल ईयर के लिए बजट बना रहे हैं तो इस फाइनेंशियल ईयर में कितना खर्चा होगा उसको हम केवल एस्टिमेट ही कर सकते हैं ना, अनुमान ही लगा सकते हैं ना, इसीलिए उसको एस्टिमेट ऑफ एक्सपेंडिचर कहा जाता है। और ये एक्सपेंडिचर दो तरीके से पैसे निकाले जाते हैं। मान लो कि बजट के लिए सरकार को 100 करोड़ रुपए चाहिए, ठीक है, तो इस 100 करोड़ में से कुछ रुपए ऑटोमेटिकली निकल जाएंगे और कुछ रुपए निकालने के लिए पार्लियामेंट से वोटिंग कराई जाएगी, ठीक है। और ये पैसे कहां से निकलेंगे? ये पैसे निकलेंगे कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। इस फंड में जो भी रुपया निकलेगा, इस फंड से जो भी रुपया निकलेगा वो पार्लियामेंट की मंजूरी के बाद ही निकलेगा। और पार्लियामेंट अपना मंजूरी कैसे देता है? वोट करके। जो बजट पास होता है ना, वो पार्लियामेंट का मंजूरी ही है कि जाओ इस फंड से पैसे निकाल लो, ठीक है। तो जो पैसे पार्लियामेंट के वोट के बाद निकलेगा वो होता है expenditure made from the fund. मगर वो पैसे जो बिना वोटिंग के निकाल सकते हैं उसको हम कहते हैं expenditure charged upon the fund. For example, मान लो कि सुप्रीम कोर्ट के जज को सैलरी देनी है, तो सैलरी देने के लिए हमको पार्लियामेंट का वोटिंग कराने की जरूरत नहीं है, वो पैसा अपने आप उस फंड से निकल जाएगा। Why? Because that expenditure is charged upon this fund. अब सवाल ये उठता है कि ससुर ये बताओ कि कौन कौन सा एक्सपेंडिचर है जो चार्ज्ड है, मतलब कौन कौन सा पैसा निकालने के लिए पार्लियामेंट का अनुमति नहीं चाहिए होगा।
महात्मा गांधी नरेगा में जो पैसा खर्चा करना है, इसके लिए पैसा निकालने के लिए हमको चाहिए होगा? बिल्कुल पार्लियामेंट का अनुमति चाहिए होगा यह पैसा खर्चा करने के लिए। सर एमएसपी में जो सब्सिडी देते हैं उसके लिए सर बिल्कुल पार्लियामेंट का चाहिए होगा। सर सुप्रीम कोर्ट के जज का जो सैलरी देते हैं वो सर उसके लिए नहीं चाहिए होगा। कहाँ लिखा गया है सर? इसी आर्टिकल नंबर 22 के क्लॉज नंबर 3 में। यह है क्लॉज 3, ठीक है। ये कहता है कि प्रेसिडेंट को जो अलाउंस मिलता है, इनको जो एमोलमेंट मिलता है, वो सारे खर्चे इस फंड से निकलेंगे बिना पार्लियामेंट के वोटिंग के। यहां तक कि राज्यसभा का चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन, लोकसभा का स्पीकर और डिप्टी स्पीकर, इनका सैलरी भी इसी फंड से आएगा। भारत सरकार को जो कर्जे पे करने हैं, ठीक है ना, जो डेट चार्जेस हैं, वो भी इसी फंड से आएंगे और इसके लिए वोटिंग कराने की जरूरत नहीं है। क्यों सर, ऐसा क्यों? आप एक बात समझो, मान लो कि किसी विदेशी संस्था को 5 करोड़ रुपया पे करना है, है ना, किसी कारण से पार्लियामेंट मीट ही नहीं कर पाया, संसद का सत्र हो ही नहीं पाया, तो वोटिंग कैसे करेगी? अगर पार्लियामेंट वोट नहीं करेगा तो इस CFI से पैसा नहीं निकलेगा, उस संस्था को मिलेगा नहीं, तो हमारा देश डिफॉल्ट कर जाएगा। क्यों? क्योंकि हम अपनी देनदारी को ऑनर नहीं कर पाए, अपना जो कर्ज था उसको हम चुका नहीं पाए। इसी समस्या को दूर करने के लिए जो भी आपके डेट चार्जेस होते हैं वो ऑटोमेटिकली इस फंड से कट जाते हैं, निकल जाते हैं। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं इनका सैलरी और पेंशन दोनों, हाई कोर्ट के जज का केवल पेंशन, नहीं सर इसका सैलरी कहाँ से आएगा? हाई कोर्ट के जज का जो सैलरी होता है ना बाबू, वो उस राज्य के, उस स्टेट का जो consolidated fund of a state है ना, वहां से आता है। ठीक है, राज्य का जो फंड होता है वहां से हाई कोर्ट के जज का सैलरी आता है, मगर पेंशन सेंट्रल फंड से आता है। क्लियर बात? इसके साथ साथ CAG का जो सैलरी है, अलाउंस है, पेंशन है, ये भी CFI से ही आता है। तो इतनी बातें हो गई हमारे इकोनॉमी की पॉलिटी। हमने आर्टिकल 112 के बारे में पढ़ा कि कौन सा फंड, कौन सा हमारे यहाँ एक्सपेंडिचर चार्ज्ड है और कैसे मतलब बजट, मतलब चीज़ें होती हैं, कौन पेश करवाता है बजट हमारे पार्लियामेंट में। क्लियर बात? चलो, एक सवाल पूछा था UPSC ने 2010 में, which one of the following is responsible for preparation and presentation of budget to the parliament? एकदम आसान सवाल है।
ठीक है, तो इसका आंसर कीजिएगा। ये क्वेश्चन नंबर 1 है, इसका आंसर कमेंट में करना। क्वेश्चन नंबर 1, इसका आंसर ऐसे करके करना। ओके, एक क्वेश्चन मैं आपको और दे रहा, कह रहा है क्या बजट नाम का शब्द आर्टिकल 112 में देखने को मिलता है? दूसरा, संविधान के मुताबिक क्या वित्त मंत्री संसद में बजट को पेश करता है? दोनों में से कौन सी बातें सही है आपको यह बताना है। अब देखो ध्यान से, बजट का मतलब क्या होता है? आमदनी और खर्च। ठीक है, क्या होता है? रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर, खर्च। जो रेवेन्यू होता है, रेवेन्यू दो तरीके से हम ला सकते हैं, आमदनी दो तरीके से ला सकते हैं। एक आमदनी ये होगी जिसमें कोई लायबिलिटी पैदा ना हो, जिसमें कोई लायबिलिटी पैदा ना हो। जैसे कि मान लो कि हमारा जो इनकम टैक्स है, जीएसटी है, वो सब, उसको हम क्या बोलते हैं? रेवेन्यू रिसिप्ट, रेवेन्यू रिसिप्ट, ठीक है ना। जैसे कि हमने इनकम टैक्स लिया, इनकम टैक्स हो गया, जीएसटी हो गया, इसके साथ साथ सरकार रेलवे में जो टिकट बेच के पैसे कमाती है, पोस्ट ऑफिस में डाक वाला जो पैसा होता है, ये सारा पैसा रेवेन्यू रिसिप्ट के अंदर आता है। क्यों? क्योंकि ये सारा जो इनकम है ना, वो सरकार पर कोई लायबिलिटी पैदा नहीं कर रहा। क्या हो रहा है? गवर्नमेंट पर कोई लायबिलिटी पैदा नहीं कर रहा। मगर अगर सरकार यही आमदनी लोन के रूप में लाती है, सरकार यही आमदनी अगर लोन के रूप में लाती है तो उसको हम कैपिटल रिसिप्ट कहते हैं। इसमें सरकार के ऊपर लायबिलिटी पैदा होती है, या सरकार का कोई एसेट नीलाम होता है, एसेट सरकार का घटता है। फॉर एग्जाम्पल, मान लो कि सरकार ने अपना किसी पीएसयू को बेच दिया, पीएसयू को आपने सेल कर दिया, डिसइन्वेस्टमेंट कर दिया, तो सरकारी शेयर को बेच के जो पैसे मिले वो क्या कहलाएगा? कैपिटल रिसिप्ट कहलाएगा। ठीक है, मतलब कि ये जो हम आमदनी ला रहे हैं उसके कारण सरकार पे या तो लायबिलिटी बढ़ी है या तो सरकार का एसेट घटा है। इतनी बात क्लियर है? तो आपने समझा क्या होता है रेवेन्यू रिसिप्ट, क्या होता है कैपिटल रिसिप्ट। ठीक है, अब आते हैं हम लोग खर्च पर, एक्सपेंडिचर पर। एक्सपेंडिचर भी रेवेन्यू एंड कैपिटल होता है, revenue expenditure and capital expenditure. Revenue expenditure का मतलब ये होता है वैसे खर्चे जिसमें कोई एसेट क्रिएट न हो। जैसे कि हमने रेलवे के एम्प्लॉय को सैलरी दी है ना, हमने जो लोन लिया था लोन का हमने ब्याज चुकाया, हमने लोन नहीं चुकाया, हमने लोन का ब्याज चुकाया। तो ब्याज चुकाने से हम पे लोन खत्म हो गया क्या? नहीं ना। अगर हमने लोन चुका दिया होता, लोन रिपे कर दिया होता, तो वो हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर में आता, मतलब कि हमारा कोई लायबिलिटी घट गया, लायबिलिटी घट गया या हमने कोई एसेट क्रिएट कर दिया। समझे बात? पूरा मामला लायबिलिटी और एसेट का ही है, ध्यान सुनना ये चीज। अगर सरकार अपना लायबिलिटी बढ़ा करके एसेट घटा के अगर कोई आमदनी लेकर के आती है, उसको हम कैपिटल रिसिप्ट कहते हैं। अगर सरकार पैसे खर्च करके अपना लायबिलिटी घटा लेती है या एसेट बढ़ा लेती है, उसको हम लोग कैपिटल एक्सपेंडिचर कहते हैं। ठीक है, तो कैपिटल वाले में लायबिलिटी घटेगी बढ़ेगी, एसेट घटेगा बढ़ेगा, समझ गए ना। और जो रेवेन्यू वाला मामला है, जो रेवेन्यू वाला मामला है उसमें लायबिलिटी पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, हमारे एसेट कोई क्रिएट नहीं होंगे, रेगुलर काम जो होता है वो होगा, रेगुलर खर्चे जो है ना और रेगुलर आमदनी जो है वो होगी। तो बजट को हम लोग इस तरह से डिवाइड कर सकते हैं, समझे, आमदनी और खर्च के रूप में। ठीक है, बजट को डिवाइड करने का एक तरीका और है जो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज जो हमने बातें पढ़ी उसके आधार पर हम आपको कुछ क्वेश्चंस दे रहे हैं। पहला क्वेश्चन है कैपिटल रिसिप्ट के बारे में, मतलब कि वो आमदनी जो या तो कोई लायबिलिटी क्रिएट करके आ रही है या तो कोई एसेट को डायलूट करके आ रही है। ठीक है ना, मतलब कि हमने किसी पीएसयू का शेयर मतलब वो डिसइन्वेस्ट कर दिया या फिर हमने कोई लोन ले लिया, ये सब किस में आता है? कैपिटल रिसिप्ट में आता है। तो वही पूछ रहा है कि उनमें से कौन कौन से हैं जो इस रिसिप्ट के पार्ट हैं, आपको इसका आंसर करना है। ओके, ये क्वेश्चन नंबर 3 हो गया, 2 हो गया आपका, जिसको आपको आंसर करना है कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन हमारा है कैपिटल अकाउंट के बारे में। वही कैपिटल अकाउंट में दो हिस्से होते हैं, capital receipt and capital expenditure. तो जो कैपिटल रिसिप्ट होता है, क्या कैपिटल रिसिप्ट के कारण सरकार का जो एसेट है वो बढ़ेगा क्या कैपिटल एक्सपेंडिचर के कारण सरकार की जो लायबिलिटी है, देनदारी है, वो बढ़ेगी? ये क्वेश्चन नंबर 3 हो गया, इसको आंसर कीजिएगा। इन क्वेश्चन को हम लोग अपनी अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। Thanks for watching, take care, जय हिंद।